यहाँ से कितना दिखाना है?
हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो जी अभी बजे हैं लगभग दो बज के सत्रह मिनट हो रहे हैं और मैं रेहान को लेके आई हूँ जस्ट अभी स्कूल से। दो बजे छुट्टी हो जाती है वैसे उसकी, और हम लेट हो गए इस वजह से क्योंकि हम रास्ते में ये दो मैंने नारियल लिए थे रेहान के लिए, और हाँ ये वाटरमेलन, मुझे तरबूज बहुत पसंद है और मैंने गुलशन को भी बोला था कल लाने के लिए और वो भूल गए। और बस अभी हम जस्ट घर पहुँचे ही थे और उनका फ़ोन भी आ गया कि वो कुलचे लेके आ रहे हैं। चलो ठीक है, मतलब कितना ही मना कर लो इन दोनों को, बाहर की चीज़ें तो मतलब आएंगी आएंगी। <laughs> चलो कोई नहीं, अभी फटाफट से मैं फ़िलहाल इसको तो रख देती हूँ तरबूज को फ्रिज में। नारियल पानी पीने का भी सब्र होगा नहीं क्योंकि इतनी गर्मी थी ना बाहर, मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी। कपड़े हो गए चेंज? नहीं, ये देखो इसको। <laughs> ये व्लॉग ना 26 का है और अप्रैल का महीना लगभग ख़त्म होने को आया है, लेकिन गर्मी वो जो मई जून में होती है ना एकदम तपने वाली तपती गर्मी, वो आ चुकी है। वैसे तो मैं रेहान को जब स्कूल से लेके आती हूँ ना तो धूप तो खैर डेली ही होती है, काफ़ी तेज़ होती है, और लेकिन आज धूप के साथ साथ ना लू भी चल रही थी। मतलब अप्रैल के महीने में लू जो है स्टार्ट हो गई है, इतनी तेज़ गर्म हवाएं थी ना, मतलब हमें ज़्यादा दूर नहीं है रेहान का स्कूल, लेकिन घर तक पहुंचने में मतलब हालत ख़राब हो जाती है दोनों की। तो हमें स्कूल की जो गली है ना उसके बाहर ही ये नारियल पानी और ये तरबूज वगैरह बेचने वाले की जो शॉप है, तो वहाँ से हमने ये नारियल लिए थे। और हम दोनों ना रेहान और मैं एक दूसरे का नारियल पानी इसलिए टेस्ट कर रहे हैं क्योंकि रेहान का जो नारियल पानी जो पी रहा है उसका जो टेस्ट है वो थोड़ा मीठा था, और मैं जो पी रही थी ना एकदम थोड़ा खारा खारा सा था। तो जी अभी मैं आप लोगों को मिल रही हूँ शाम को, और अभी शायद पाँच साढ़े पाँच का टाइम हुआ होगा। और आज जो है गुलशन मेरी वीडियो में आपको ज़्यादा दिखेंगे क्योंकि आज हम साफ़ करने वाले हैं हमारी washing machine. और वीडियो यहाँ पे शूट कर रहा है रेहान, और उसको वीडियो बनाते बनाते यहाँ पे एक छोटी सी चिड़िया दिख गई तो वो हमें छोड़ के जो है इसकी वीडियो बनाने लग गया। तो जी इसका तो ऐसा ही है, और वीडियो बना रहा है मेरे लिए तो यही बहुत है। और वैसे ये मशीन मैं भी साफ़ कर सकती हूँ, लेकिन जो ये इसके पार्ट्स जैसे अभी गुलशन खोल रहे थे, इनको खोलने में मुझे थोड़ा डर लगता है कहीं मैं मतलब इसको तोड़ ना दूँ। और वैसे भी इसको पूरा खोल के तो इतना जल्दी जल्दी मैं साफ़ नहीं करती हूँ, तो जब भी साफ़ करना होता है तो गुलशन से हेल्प ले लेती हूँ।
पाँच या छः महीने में एक बार जो है मैं मशीन को पूरा अच्छे से, जैसे अभी आज गुलशन इसको खोल के साफ़ कर रहे हैं, ऐसे जो है पाँच छः महीने में एक बार हम ज़रूर साफ़ करते हैं। और इसमें ना जैसे हम कपड़े धोते हैं, साबुन डाल सर्फ डालते हैं और कपड़ों में भी जो है धूल मिट्टी मैल वगैरह जो भी होता है ना वो इसमें अंदर ना मशीन में जम जाता है। और देखिए यहाँ पे रेयान मेरे साथ मस्ती कर रहा था, इसने ग्लव्स पहन लिए थे। मैं ना ग्लव्स इसलिए लेके आई थी, मशीन ना अंदर से बहुत गंदी होती है और इसके जो ये पार्ट्स अभी खोल के दे रहे थे गुलशन, ये जो है मुझे ही धोने से, मतलब इनको पार्ट्स थे जो ये छोटे मोटे, ये तो मैं धो रही थी। और ये देखिए कितनी मतलब गंदगी जमी हुई थी इसके अंदर। खैर वो तो मशीन जो थी ना वो गुलशन अभी पानी मार के उसको अच्छे से साफ़ कर रहे थे। और बाकी की चीज़ें जो ये घूमती है मशीन, जो ये जो ये सर्कल जो मैं धो रही हूँ, इसको धोने में बड़ी मतलब इसका जो बैक साइड है उसमें काफ़ी मतलब मैल जमी हुई थी, तो इसको मतलब धोने में काफ़ी टाइम लगा और बाद बाद में जो है अच्छे से साफ़ हो गया था। वैसे भी मैंने इसको काफ़ी देर लगी लेकिन साफ़ हो गया था। उसके बाद जो है इन्होंने जो मशीन में इसको अच्छे से सेट कर दिया। और कुछ छोटे-छोटे पार्ट्स जो अभी मैं ये धो रही हूँ ये ना मिलते नहीं हैं मार्केट में, इसीलिए मैं ना मैं खुद से नहीं खोलती हूँ कभी भी इसको। बाई चांस अगर ये गलती से टूट गए ना तो जो है मशीन ख़राब ही हो जाएगी एक तरह से, क्योंकि ये तो मार्केट में कुछ, ये मैंने पूछा था इनसे तो ये बोल रहे थे नहीं मिलेंगे अगर टूट गए तो। तो मैंने कहा चांस नहीं लेना है, क्योंकि देखो मशीन हो गई जो ये इलेक्ट्रॉनिक जो भी सामान हो गए सस्ते तो खैर आते नहीं है, तो एक बार ले लेते हैं तो, और बार बार तो ख़रीदने की चीज़ें होती नहीं हैं ये। तो जी संभाल के रखनी चाहिए अपनी ऐसी चीज़ें, और संभाल के रखेंगे तो जो है ज़्यादा चलेगी और <laughs> हमारे भी पैसों की बचत होगी। तो जी इतनी देर की मेहनत के बाद आखिरकार हमारी मशीन जो है अंदर से तो बिल्कुल साफ़ कर ही दी थी हमने <laughs> दोनों ने मिलके। खैर आज तो मेरी अकेले की मेहनत नहीं है ज़्यादा, तो जो है गुलशन ने ही की है। और अभी मैं इसको जो है बाहर से भी जो है साबुन लगा के अच्छे से साफ़ कर रही हूँ। और दूसरी तरफ गुलशन इसमें पानी भर रहे हैं, क्योंकि ना वो बोल रहे थे अगर एक बार इसमें अच्छे से साफ़ पानी भर के निकाल देंगे ना तो बाकी जो भी थोड़ी बहुत मिट्टी वगैरह जमी होगी ना वो भी अच्छे से निकल जाएगी। तो जी हाँ, यहाँ पे जो है मशीन हमारी अच्छे से साफ़ हो गई है। और मशीन साफ़ करने के बाद जो है गुलशन एसी के कंप्रेसर में भी थोड़ा पानी डाल रहे थे, इसमें भी काफ़ी मिट्टी जमी हुई थी। देखिए पानी के साथ जो है कितनी जो है काली काली सी मतलब निकल रही है। तो इसमें भी मतलब मैं वैसे हफ्ते दस दिन में जो है पानी मारती रहती हूँ। और पानी तो देखो छत पे पूरा बिखर ही गया था, मतलब मशीन धोने के बाद, और कंप्रेसर में पानी डाला था तो भीग ही गई थी लगभग। फिर मुझे मैंने सोचा चलो जो है छत भी आज साफ़ कर ही देती हूँ, धो देती हूँ। अभी ना तीन चार दिन पहले थोड़ा सा आंधी तूफ़ान आया था तो उससे भी काफ़ी धूल मिट्टी जो है काफ़ी छत पे इकट्ठा हो गई थी। वैसे इस बार ना अप्रैल के महीने में मैंने हमेशा ज़्यादातर ये देखा है जो है आंधी तूफ़ान जब ये गेहूं कटते हैं ना तब ज़रूर आता है। और इस बार जो है उतना आया, एक दिन आया था थोड़ा सा हल्का फुल्का ही, मतलब जैसा आता है ना हमेशा वो तेज़ आंधी तूफ़ान, वो इस बार नहीं आया है। मतलब ना थोड़ा सा प्रकृति का संतुलन अब जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा, थोड़ा थोड़ा बिगड़, थोड़ा थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा ही बिगड़ता जा रहा है। जैसा कि आप लोगों ने अब न्यूज़ वगैरह में भी देखा होगा, मतलब दुबई में ये जो है सऊदी की तरफ जो इतना मतलब बारिश और बाढ़ आई हुई है, मतलब किसी ने सोचा भी नहीं था उस देश में जहाँ इतनी कम बारिश होती है वहाँ इतनी बाढ़ तूफ़ान, मतलब ये सब चीज़ें हमें सुनने को भी मिलेंगी कभी। जी देख लिए आप, यही हो रहा है। और क्लाइमेट चेंज वगैरह जो चीज़ें ये चल रही हैं सब उसी का नतीजा है। तो जी छत भी हमारी पूरी साफ़ हो गई थी और <laughs> उसके बाद मैंने अपना मुंह भी साफ़ किया। काफ़ी देर हो गई थी ना लगे लगे मतलब मतलब खुद पे ही मतलब ऐसा किचकिच सी मच गई थी मतलब पूरे शरीर में। तो अब वैसे मैं नहा चुकी थी सुबह उसके बाद, लेकिन अभी भी दोबारा ऐसा हो रहा, मन कर रहा था बिल, बिल्कुल कि जाके अब नहा लूँ। तो जी उसके बाद नीचे आने के बाद मैं सबसे पहले तो नहा के आई, क्योंकि ना इतना गंदा सा मतलब अजीब सा लग रहा था ना, एक तो गर्मी हो गई, ऊपर से इतनी देर से पानी में काम कर रहे थे, कपड़े भी गीले हो गए थे, तो इसीलिए बस। और यहाँ पे मैंने गुलशन की टी शर्ट पहन रखी है आज। ये टी शर्ट ना मुझे इनकी बहुत अच्छी लगती है और ये मैं मतलब कभी-कभी डाल लेती हूँ और ये कुछ भी नहीं कहते हैं वैसे तो। और बस यहाँ पे आज मुझे ना सब्जी भी नहीं बनानी थी, ये चीज़ ना अच्छी हो गई, मैं ना थक थक भी गई थी। और आज मैंने दोपहर में बनाई थी कढ़ी, जो कि ना काफ़ी टेस्टी बनी हुई थी, इसलिए मैंने इनसे पूछा वहाँ कढ़ी खा लोगे तो मतलब सब कढ़ी तो खैर दोबारा खा ही लेते हैं, बाकी जो ऐसी सब्जियाँ होती हैं ना मतलब ज़्यादातर ना हमारे घर में खाते नहीं हैं दोबारा एक सब्ज़ी, इसलिए मैं कम ही बनाती हूँ, कढ़ी वगैरह जो है खा लेते हैं। तो आज तो मेरा काम थोड़ा सा बच गया। और यहाँ रोटी तो मैं सिर्फ गुलशन और मम्मी के लिए ही बनाऊँगी, मेरे लिए और रेहान के लिए तो चावल बनाऊँगी। हम तो मतलब कढ़ी बने और दाल, राजमा, छोले ये चीज़ें बनती है तो मैं और रेहान तो हमेशा ही, हमें सोचना नहीं पड़ता। उस दिन हम मुझे पता है मुझे क्या बनाना है, तो उस दिन तो मुझे बिना सोचे जो है अपने लिए और रेहान के लिए चावल बनाने ही बनाने हैं। हाँ अगर मैं एक बार में रोटी के साथ खा भी लूँ, रेहान तो बिल्कुल नहीं खाएगा चावल के बिना। तो जी यहाँ पे अभी शाम, शाम नहीं रात हो गई थी और गुलशन अभी अपने लिए टी शर्ट्स लेके आए थे। ये ये तीन टी शर्ट का पाउच आता है, तो एक इन्होंने वहीं पे पहन ली थी और बाकी दो ये रेहान को दिखा रहे थे। रेहान देखो इतना एक्साइटेड हो रहा है जैसे इसी के लिए कुछ आया हो। <laughs> तो उसके बाद जी ये इनको भी भूख लग रही थी, रात हो रही थी, और उसके बाद मैंने इनके लिए भी खाना डाल दिया था और मम्मी के लिए भी रेहान दे के आ चुका था। और रेहान बता रहा था कल उसके स्कूल में कोई कंपटीशन, कोई एक्टिविटी कुछ है, तो उसके लिए उसने ये जो है थ्री डी ड्राइंग बनाई थी, मतलब उस ड्राइंग को बना के उसको काट के दूसरे जो है पेज पे इसको चिपकाया था इसने और काफ़ी अच्छा बना लिया था। बस उसके बाद मैंने और रेहान ने भी यहाँ पे आ, खाना खा लिया। और ना जब भी मैं चावल बनाती हूँ ना तो मैं हमेशा नीचे बैठ के और हाथ से ही खाना पसंद करती हूँ। बाकी और गुलशन को ना ये चीज़ अच्छी नहीं लगती, उनको मतलब हाथ से खाना मतलब पसंद नहीं है, और लेकिन मुझे हाथ से ही चावल खाना बहुत अच्छे लगते हैं। तो जी खाना खाने के बाद सारे बर्तन वर्तन मैंने सब धो लिए थे, किचन भी अच्छे से साफ़ कर दिया था। उसके बाद मैं और रेहान गए थे छत पे घूमने। अब ना सुबह शाम जो है हल्की हल्की मतलब ठंड तो नहीं बोलेंगे, हाँ मौसम अच्छा ही रहता है ठीक ठाक सा ही, गर्मी दिन में तो खैर बहुत गर्मी होती है। और बस उसके बाद हम आ गए थे नीचे और कल जाना है रेहान को स्कूल, तो उसकी तैयारियां जो है थोड़ी बहुत रात को करनी ही होती हैं, सुबह के लिए थोड़ा सा टाइम बच जाता है। तो जी उसी इसी वजह से मैं उसके यूनिफॉर्म जो है प्रेस करके रख रही हूँ। इसी के साथ आज के व्लॉग का भी यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो में कुछ भी पसंद आया हो तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.